Hare krishna. भगवद गीता के इस वीडियो में हम शुरू करेंगे चौदहवें अध्याय का इक्कीसवां श्लोक। देखिए, भगवान श्री कृष्ण ने तीनों गुणों के बारे में, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, काफी कुछ बताया और फिर ये भी कहा कि इन तीनों गुणों को पार करके शुद्ध सतोगुण में जाना है। तो नेचुरली Arjun का फिर एक लॉजिकल क्वेश्चन बन गया कि कैसे समझें कि किसने ये तीनों गुण पार कर लिए हैं, या कोई कैसे पार करेगा इन तीनों को, थोड़ा उसके बारे में आप मार्गदर्शन करें। तो ये है चौदहवें अध्याय का इक्कीसवां श्लोक, Arjun उवाच। सो इसमें Arjun जी ने पूछा कि हे भगवान, जो इन तीन गुणों, क्या पूछ रहे हैं Arjun, कि जो इन तीन गुणों से परे है, मतलब भक्त बन गया, आगे निकल गया, वह किन लक्षणों के द्वारा जाना जाता है, उसके फीचर्स क्या हैं, दिखता कैसा है, बोलता कैसा है, उसका आचरण कैसा होता है, और वह प्रकृति के गुणों को किस प्रकार लांघता है, क्या वो करता है ऐसा जिसके होने से वो प्रकृति के गुणों को लांघ जाता है। Arjun का प्रश्न और अब भगवान का आंसर, श्री भगवान उवाच। तो प्रभुपाद जी ने यहाँ पर भगवान के जो आंसर था उसको काफी हद तक कलेक्ट कर दिया। सो 22, 23, 24, 25 ये चार श्लोक एक साथ लिए, एक एक अक्षर का मीनिंग एक्सप्लेन किया और फिर यहाँ पर अब हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में। सो क्या बोले भगवान? भगवान ने कहा, हे पांडुपुत्र, जो प्रकाश आसक्ति और मोह के उपस्थित होने पर ना तो उससे घृणा करता है, ना लुप्त हो जाने पर इनकी इच्छा करता है। देखिए, काफी बड़ा पैराग्राफ है, मैं पढ़ता जाऊंगा पढ़ता जाऊंगा और एक्सप्लेन या ये कहिए डिस्कस करता रहूंगा, बट मुख्य तौर पर एक ही बात बार बार आएगी, समभाव। जो व्यक्ति समभाव रहे, ऊंच में नीच में, सुख में दुख में, दिन में रात में, मान में अपमान में, जय में विजय में, सुख में दुख में, वो है वो व्यक्ति जिसने ये तीनों गुण पार कर लिए हैं। यानी कि उसको कोई असर ही नहीं पड़ता। ये तभी हो पाता है जब हम ये सोचें कि हमारा जीवन सेवा भाव में है। मैंने पहले भी ये एग्जाम्पल लिया था कि सपोज एक बैंक का कैशियर है, आप जाके 2 लाख रुपए जमा कराओ तो क्या वो खुश हो जाता है? उसको लगता है ठीक है, बैंक के थे, 2 लाख आ गए, जमा कर दिए। कोई जाके 50,000 निकाल रहा है तो क्या वो दुखी हो जाता है? नहीं, वो तो सेवा में है। जब हम ये समझ लेंगे कि हमारा जीवन सेवा है, तो पैसे का आना जाना, ऊपर नीचे, या हेल्थ का भी, या किसी भी चीज का, फिर हम समभाव हो पाएंगे। जब तक वो सेवा भाव, वो नौकरी भाव नहीं आएगा, तब तक आसक्ति होगी, अटैचमेंट होगी, और फिर कुछ भी ऊपर नीचे होने से सुख या दुख होगा। That is the main point. अब देखते हैं भगवान इसको किस एग्जाम्पल से और किस तरह से समझा रहे हैं। तो सबसे पहले भगवान ने क्या कहा? प्रकाश। प्रकाश से हम समझ सकते हैं कि कुछ भी बहुत अच्छा हो रहा है। आसक्ति, मोह, आसक्ति तो आएगी ना, अगर कोई बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है, कोई घर में किसी बच्चे का जन्म हुआ, विवाह हुआ, कुछ भी अच्छा होगा तो आसक्ति, मोह, ये सब चीज़ें उत्पन्न होंगी। तो इनके उपस्थित होने से भगवान कह रहे हैं ना तो घृणा करता है। ऐसा भी नहीं है कि भक्त होगा तो कहेगा ओहो ये नई गाड़ी क्यों आ गई, ये नया घर क्यों आ गया, ऐसा नहीं है। ठीक है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो न्यूट्रल है, अच्छा है, आ गया अच्छा है। और ना लुप्त होने पर इनकी इच्छा करता है। अगर ये चीज़ें चली जाएं तो ऐसा भी नहीं कि वो दुखी हो जाएगा कि किसी तरह ये वापस आ जाएं। जो भौतिक गुणों की इन समस्त प्रतिक्रियाओं से निश्चल और अविचलित रहता है। अब रजोगुण तमोगुण का प्रभाव कई बार ऐसी स्थिति में, चाहे भक्त भी हो, अब भक्त क्या शादी में नहीं जाएगा पड़ोस की, जाएगा ना। मैं उस भक्त की बात नहीं कर रहा जो मंदिरों में रहता है, वो तो एक टाइम चलो वही फ्री सा हो गया। बट हम लोग जो इस भौतिक दुनिया में रह रहे हैं, हमें कई बार किसी के बुलावे पर किसी शादी में यहाँ वहाँ जाना भी पड़ सकता है। फिर क्या होगा, वहाँ ना करते हुए भी कोई म्यूजिक सा चल रहा होगा, ये नहीं कि हम जाके वहाँ डांस करना शुरू कर देंगे, लेकिन थोड़ा थोड़ा रजोगुण तमोगुण का प्रभाव हम पर आएगा, लेकिन हम उसको सह लेंगे, कोई बात नहीं। ऐसे माना कोई भक्त कभी लेक्चर कर रहा है या किसी मंदिर में गया, किसी ऐसी जगह गया, अब वहाँ हो सकता है कि लोग उसको बहुत सम्मान दे रहे हों, कोई गले में माला पहना रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई हो सकता है गिफ्ट लेके आया उसके लिए, तो वो ऐसी स्थिति को भी सह लेगा। मैं यहाँ पर भी वही शब्द बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि वो बहुत गौरवान्वित महसूस करेगा, उसको पता है वो जो कुछ भी बोल रहा है वो उसके गुरु ने उसको सिखाया है, तो all glories to basically his guru only. भगवान के शब्दों को ही तो वो रिपीट कर रहा है, कौन सा वो उसने कोई महान साइंटिफिक इन्वेंशन कर दी। तो ये भक्त को अच्छे से क्लियर होता है, तो दोनों ही परिस्थितियों में वो समभाव रहता है। सो यही लिखा हुआ है कि जो भौतिक गुणों की इन समस्त प्रतिक्रियाओं से निश्चल और अविचलित रहता है, और ये जानकर कि केवल गुण ही क्रियाशील हैं, उसको पता है प्रकृति है, कभी रजोगुण का प्रभाव होगा, कभी तमोगुण का होगा, कभी सत्वगुण का होगा, वो ठीक है। वो उदासीन और दिव्य बना रहता है, मतलब वो अपनी तरफ से इन चीज़ों के लिए उदासीन का मतलब न्यूट्रल रहना, हाँ ठीक है जो हो रहा है ठीक है। जैसे मैंने बैंक ऑफिसर का एग्जाम्पल लिया, अब एक बैंक का कैशियर पैसे के आने जाने से कोई सुखी या दुखी थोड़ी होता है। ऐसे ही जीवन में अगर हम सुखी दुखी होना छोड़ दें तो बहुत न्यूट्रल सी ज़िंदगी रहेगी। इसको आ, ये कहेंगे कि आध्यात्मिक दृष्टि से उदासीन बोल देते हैं, बट ये वो वाला उदास नहीं है जो साधारणतः हम यूज़ करते हैं कि उदास है। उदास तो निराश होता है, वो नहीं होता है भक्त। उदासीन का मतलब इंडिफरेंट, असर नहीं हो रहा उसको, बट दिव्यता उसकी बनी रहती है। भगवान के भक्तों में, भगवान के चरणों में जो उसकी भक्ति है, सेवा है, वो बनी रहती है। आगे लिख रहा है जो अपने आप में स्थित है।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, अपने आप में स्थित होना। दूसरों के ऊपर वो बहुत ज़्यादा डिपेंड नहीं करता। आमतौर पर ये सभी की दिक्कत है कि हम अपने सुख के लिए, खुशी होने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड करते हैं, बट वो अपने आप में ही स्थित है। कोई नहीं है तो वो हरिनाम जप करेगा और उसमें भी संतुष्ट रहेगा, उसको जरूरत नहीं है किसी की। वो सबके बीच में रहता है, प्रचार भी करता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो डिपेंडेंट है दूसरों पर। That is what it is. अपने आप में स्थित है, सुख और दुख को एक सा देखता है, मिट्टी के ढेले और पत्थर के टुकड़े को समान दृष्टि से देखता है। मुश्किल है। अनुकूल प्रतिकूल में समान बना रहता है, धीर है। ये भी बहुत बड़ी क्वालिटी चाहिए। बहुत लोग हैं जो अधीर हैं। मुझे आज भी याद है कि एक बार मैंने ग्रुप के ऊपर कुछ वीडियोस के लिंक्स डाले जो चले नहीं, तो एक दो लोग तो उसी बात पर ग्रुप एग्जिट करके चले गए। इतने अधीर, अरे डाल रहे हैं आप, थोड़ा समय तो दो। माना हमने कोई ग्रुप बनाया, वीडियो डाली, कई बार नहीं चलती, हो जाता है, हो सकता है आपका इंटरनेट ना चल रहा हो, हो सकता है मेरी वेबसाइट ना चल रही हो, यूट्यूब ना चल रहा हो, या कुछ भी, थोड़ा समय तो दो। इतने अधीर कि अरे तुरंत, जैसे हमने चुटकी बजाई तुरंत लेक्चर सामने आ जाना चाहिए, नहीं तो सब बेकार, हम तो जा रहे हैं ग्रुप छोड़ के। इतने अधीर होने से हम कैसे भक्ति करेंगे? सो, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल लिया। धीरता की हमें बहुत ज़रूरत है, धैर्य की ज़रूरत है। इसी तरह से प्रशंसा, बुराई, मान अपमान, इनमें भी वो समान भाव रहता है। शत्रु और मित्र के साथ समान व्यवहार करता है। अब ये कुछ ज़्यादा हो गया, बट भगवद गीता इसको एज ए चैलेंज मान लो कि आपको अगर कोई व्यक्ति अच्छा नहीं भी लगता, अब शत्रु तो कहाँ ही होते हैं हमारे जीवन में, लेकिन कई बार होते हैं अड़ोस में, पड़ोस में, ऑफिस में, व्यवहार में, कुछ लोगों को हम पसंद नहीं करते, लेकिन एक भक्त को चाहिए कि उनसे भी समान व्यवहार करे। जब वो मिलें अच्छे से नमस्कार करे, है ना, जय श्री राम, Hare krishna, जैसे आप बोलते हैं, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, व्हाटएवर, और उसके बाद अच्छे से मुस्कुरा के या बराबर से निकले, नहीं तो फिर वो फिर भक्ति ही क्या हुआ, है ना। तो शत्रु और मित्र के साथ समान व्यवहार करता है, जिसने सारे भौतिक कार्यों का परित्याग कर दिया है, मतलब कि उसके रिजल्ट से वो अपने आप को डिटैच कर चुका है। वो काम कर रहा है सेवा भाव से, उसको कुछ नहीं है रिजल्ट क्या आएगा क्या नहीं, उसको पता है उसने अपना बेस्ट कर दिया, बस इससे ज़्यादा वो कुछ कर भी नहीं सकता था। भगवान कह रहे हैं ऐसे व्यक्ति को प्रकृति के गुणों से अतीत कहते हैं, यानी वो है भक्त जिसने तीनों गुणों को पार कर लिया है और एक तरह से वो धाम के लिए एलिजिबल है, मोक्ष के लिए एलिजिबल है, और ये भगवान का एक प्यारा भक्त है। Hare krishna.